अल्मोड़ा जिले के नाकोट ग्राम सभा में कोरोना काल में बाहर से नौकरी छोड़कर घर लौटे प्रवासी युवाओं ने गाँव को सुधारने की एक मुहिम शुरू की है, जहाँ गाँव में अवैध रूप से बिक रही शराब के खिलाफ इन युवाओं ने इन दिनों अभियान चलाया हुआ है। इन युवाओं के इस अभियान का हिस्सा अब अन्य ग्रामीण भी बन रहे हैं, जिससे प्रवासियों की ये मुहिम रंग लाती दिख रही है। बता दें कि ग्रामीण क्षेत्रों में अवैध शराब का धंधा लंबे समय से फल फूल रहा है, जिस कारण यहाँ शराब के कारण घरेलू हिंसा, महिलाओं से मारपीट की घटनाएँ आए दिन होती रहती हैं। अल्मोड़ा जिले के धौला देवी विकासखंड के नाकोट ग्राम सभा के युवा प्रवासी जब इन दिनों महामारी के दौर में अपने गाँव पहुँचे तो उन्होंने देखा कि गाँव की दुकानों में खुलेआम अवैध रूप से शराब बिक रही है, जिस कारण शराब पीकर दिन रात गाँव में हंगामा हो रहा है। शराबियों के इसी आतंक से निजात दिलाने के लिए उन्होंने गाँव में अवैध शराब पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने की मुहिम शुरू की है। उनका कहना है कि अगर गाँव में कोई भी अवैध शराब की बिक्री और सेवन कर गाँव का माहौल खराब करने की कोशिश करेगा तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
कोविड नाइन्टीन के <clears throat> तहत जॉब छोड़ के। तो गाँव में आने के बाद जब देखा माहौल, यहाँ पे माहौल बहुत ख़राब है, शराब बिक रही है। हर जगह का यही हाल है हमारे गाँव में। तो हम, हमने जो हमारे भाई लोग सब यूथ वापस आया है तो हमने चल मिलके एक मुहिम चलाई है शराबबंदी की, और इसको हमने शुरू किया हुआ है। तो इसमें हमारे काफ़ी साथियों ने साथ दिया हुआ है। तो हम चाहते हैं कि ये बंद हो और इससे गाँव का माहौल सुधरे, हमारी आने वाली पीढ़ी को भी इस, इसके प्रभाव से, इसके कुप्रभाव से हम बचाएँ।
शुरू करने का मेन उद्देश्य तो यही था कि गाँव में जो हमारे जो अवैध तरीके से शराब की बिक्री हो रही है, खरीद फरोख्त हो रही है, उस पर रोक लगाना। गाँव में बच्चों को प्रॉपर पढ़ने का माहौल नहीं मिल पा रहा है क्योंकि रात भर हल्ला गुल्ला हंगामा करना ये एक नॉर्मल सी बात होगी सबके लिए। कोलकाता से आने के बाद में जब पेंडेमिक सिचुएशन आई अभी हमारे कोरोना की वजह से, तो उसके हिसाब से हम लोग जब गांव आए, कुछ हमारे मित्र थे जो गांव के बच्चे थे, उनको जोड़ के हम लोगों ने ये मुहिम को सात दिन पहले स्टार्ट किया।
युवा प्रवासी गाँव में अवैध शराब के खिलाफ घर घर जाकर हस्ताक्षर अभियान भी चला रहे हैं। यही नहीं, खुली बैठक में और जुलूस निकालकर भी ग्रामीणों ने अवैध शराब के खिलाफ मोर्चा खोला हुआ है। प्रवासी युवाओं की ये मुहिम अब रंग लाती नजर आ रही है। प्रवासी युवाओं के इस अभियान को अब धीरे धीरे अन्य ग्रामीण पुरुषों और महिलाओं का बढ़ चढ़कर सहयोग मिल रहा है। पंजाब केसरी टीवी के लिए अल्मोड़ा से निर्मल उप्रेती की रिपोर्ट।